स्वागत है आप लोगों का। आज हम जा रहे हैं shivpuri dham, जो कि नेपाल के बाद दूसरा स्थान है भारत में, जहां 525 शिवलिंग आपको एक ही जगह पर देखने को मिलेंगे। और इस जगह का पता है थेकड़ा कोटा, पिन कोड है इसके 32407। और ये भीड़ देखकर आप घबराइए नहीं, ये केवल सावन के महीने या फिर शिवरात्रि पर ही इतने लोग यहाँ पर दर्शन करने आते हैं। और अभी भीड़ ज़्यादा है तो लोग अपने वाहनों को यहीं पार्क कर रहे हैं। आप भी अगर सावन में आते हो तो यहीं पार्क कर सकते हो। अगर यहाँ से चोरी होते हैं तो आप खुद जिम्मेदार हैं। और इस धाम पर कैसे पहुंचा जाए तो हम आपको बता दें कि ये धाम कोटा रेलवे स्टेशन से 10 किलोमीटर दूर है और नए बस स्टैंड जो कि संजय नगर में है यहाँ से 2.5 किलोमीटर दूर है। और अगर आप यहाँ पर आना चाहते हो तो सुविधाजनक के लिए आप अपना खुद का निजी वाहन से ही आए तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इस मार्ग पर सिटी बस और टेम्पू रेगुलर नहीं चलते हैं। तो इसकी लोकेशन का लिंक मैं नीचे अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाकर आप विजिट कर सकते हो। और इधर मिल रही है खीर, तो अभी सावन चल रहा है तो ये फ्री में यहाँ पर सर्विस दे रहे हैं खीर की।
ठीक है, देखो।
माना जाता है कि इस मंदिर की स्थापना संत राणा रामपुरी महाराज जी ने वर्ष 1949 में। चलिए पहले आपको एक सूचना दे देते हैं कि इस मंदिर में सभी महिलाएं और पुरुष मंदिरों में मर्यादित वस्त्र पहनकर ही आवे। छोटे वस्त्र, half pant, bermuda, mini skirt, night suit, कटे फटे जीन्स पहनकर आना मना है। अगर आप आते हो तो बाहर से ही दर्शन कर ले तो ज़्यादा अच्छा है। तो हम बात कर रहे थे कि माना जाता है इस मंदिर की स्थापना संत राणा रामपुरी महाराज जी ने वर्ष 1949 में नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर की यात्रा से लौटने के बाद की थी। और अभी सावन का महीना चल रहा है तो यहाँ पर ज़्यादा लोग हैं, क्योंकि वो शिव जी से पता नहीं क्या क्या मांगने आते हैं, अपने लिए अच्छे अच्छे लड़के या फिर लड़कियाँ मांगने आते हैं सावन के टाइम पर। तो अपने जूते चप्पल वगैरह यहाँ पर उतार सकते हो। यहाँ पर उतारने के बाद हम भी 10 रुपये वाली चप्पल उतार देते हैं। तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि यहाँ भगवान शिव, गणेश, देवी अन्नपूर्णा और भगवान शिव जी का परिवार और एक ऋषि जी को समर्पित मंदिर भी बने हुए हैं।
और आप लोगों को ये जो बड़ा सा शिवलिंग नज़र आ रहा है ये काले पत्थर से बना हुआ है। इसका वजन 16 टन है, लगभग 16 टन है और इसकी ऊंचाई 15 फीट है और इसकी गोलाई 6 फीट है। और इसके मतलब कि शिवलिंग के चारों ओर ये छोटे छोटे शिवलिंग बने हुए हैं जो कि आपको नज़र आ रहे होंगे। और यहीं पर एक पर्स पर ये जो आपको दिख रहा है वाइट, इसे 84 लाख योनि निवारण यंत्र कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि ये मनुष्यों को पृथ्वी पर 84 लाख जीवों में से सभी बुराइयों से बचने में मदद करता है। और कोटा में स्थित इस shivpuri dham पर एक ही स्थान पर 525 छोटे शिवलिंगों से अनोखी स्वास्तिक डिजाइन या फिर आकृति बनाई हुई है। आकृति के सेंटर मतलब कि केंद्र में ही भगवान पशुपतिनाथ जी का मंदिर बना हुआ है, जिसमें पशुपतिनाथ जी की चार मुखी मूर्ति बनी हुई है, जिनको आप देख सकते हो। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। आई हो तो आप हमारे इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। बाकी अब आप इसे देखो और पसंद आ जाए तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो चैनल को। सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लगते हैं आप लोगों की, तो शेयर वगैरह कर देना, लाइक वगैरह करना चाहे तो वो भी कर सकते हो, फ्री में होता है एकदम। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी न किसी टॉपिक पर उसके साथ।